तो स्टूडेंट, आज की क्लास में हम जो Worksheet करने वाले हैं वो Worksheet इंग्लिश की है। इंग्लिश की Worksheet जिसका नंबर है थर्टी टू और ये टेंथ क्लास के लिए। इस Worksheet की जो डेट है वो ट्वेंटी थ्री सितंबर है। तो ट्वेंटी थ्री सितंबर को ये आपको मिलने वाली है। तो Worksheet बेसिकली आपके एक जो चैप्टर है इंग्लिश बुक में उसके ऊपर बेस्ड है। तो फर्स्ट फ्लाइट जो आपकी बुक है उसमें चैप्टर थर्ड है, टू स्टोरी अबाउट फ्लाइंग। तो उसमें जो सेकंड स्टोरी है आपकी ब्लैक एरोप्लेन, तो उसका एक पैसेज दिया हुआ है, फिर उससे रिलेटेड क्वेश्चंस दिए हुए हैं नीचे। तो सबसे पहले इसमें जो पैसेज दिया हुआ है उस पैसेज को थोड़ा सा रीड कर लेते हैं। तो after half an hour the strange black aeroplane was still there. तो लगभग आधा घंटे के बाद भी जो स्ट्रेंज ब्लैक एरोप्लेन था वो वहीं था। There in front of me, मेरे सामने, in the cloud. Now there was only enough fuel in the old Dakota last tank to fly. तो जो उसका प्लेन था उसमें सिर्फ आगे फाइव और टेन मिनट के लिए ही फ्यूल था, यानी कि इतना ही फ्यूल था कि फाइव टू टेन मिनट वो हवा में उड़ सकता था plane. I was starting to feel frightened again. तो दोबारा से उसको डर लगने लगता है। But then he started to go down. तो तभी वो देखता है कि आगे नीचे जा रहा है। And I follow through the storm. तो जो ब्लैक एरोप्लेन है वो धीरे धीरे नीचे जाने लगता है, तो उसको फॉलो करता है। Suddenly I came out of the clouds. तो सडनली वो क्या है, क्लाउड से बाहर आ जाता है। And saw two long straight lines. तो दो लंबी लाइनें देखता है ऑफ लाइट, प्रकाश की, in front of me. It was a runway. तो वो क्या था, रनवे। तो राइटर जो है वो हैरान हो जाता है और हैरानी में बोलता है an aero airport, I was safe. तो हैरान होकर बोलता है एयरपोर्ट और I was safe, यानी कि मैं सुरक्षित हूँ। I turn to look for my friend. तो वो टर्न करता है अपने फ्रेंड को देखने के लिए in the black aeroplane. But the sky was empty. लेकिन स्काई, आकाश में कोई उसे नहीं दिखता। There was nothing there. तो वहाँ पे कोई नहीं था। The black aeroplane was gone. तो ब्लैक एरोप्लेन जा चुका था। I could not see it anywhere. मैं उसे कहीं नहीं देख सका। तो ये जो पैसेज है अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा वो अबाउट राइटर है। तो who is the author of this lesson black aeroplane. तो ब्लैक एरोप्लेन का जो लेसन है उसके ऑथर का नाम बताना है हमने। तो हमारे पास चार ऑप्शन है, ए बी सी डी। तो हमारा जो आंसर है वो डी है, फ्रेडरिक फोर्थ।
तो पहले क्वेश्चन का आंसर जो हमारा डी है, फैट्रिक। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन में why was the author feel afraid again, author दोबारा क्यों डर महसूस करता है? तो उसके लिए चार ऑप्शन दिए हुए हैं। He could see nothing in front of him, तो बादलों में अपने सामने कुछ नहीं देख पा रहा था। He did not know how to land the plane, उसे मालूम नहीं था कि प्लेन को कैसे लैंड करना है। The aeroplane had very little fuel, aeroplane में बहुत कम फ्यूल था। To keep flying for long, तो आगे फ्लाइट जो है जारी नहीं रख सकता था। The black aeroplane has started going up, तो जैसे ही ऊपर हमने स्टैंजा में पढ़ा, इसका आंसर हमारा सी बनता है। Aeroplane had very little fuel, बहुत कम फ्यूल था। I for felt to keep flying for long, तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर हमारा सी है। आप थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। तो थर्ड क्वेश्चन जो है हमारा, the author choose the follow the black aeroplane because, तो ऑथर ने ब्लैक एरोप्लेन के पीछे चलना क्यों चुना? तो he was caught in the storm, वह स्टॉर्म में फंस चुका था। And could not find his way, तो उसे अपना रास्ता नहीं मिल रहा था। His instrument had stopped, तो उसके इंस्ट्रूमेंट्स जो थे एरोप्लेन के वो सारे बंद हो चुके थे। It seem to be the only way to save, तो उसको सिर्फ एक यही मार्ग लगा जिससे वो सेफ रह सकता है। तो स्टूडेंट इसमें फोर्थ जो ऑप्शन दिया हुआ है ऑल ऑफ द अबव, तो इसमें तीनों ही आंसर फिट हैं। तो हमारा इसमें आंसर हो जाएगा फोर। तो ऊपर की जो तीन पॉइंट हैं ये तीनों ही कारण है जिसके कारण वो ब्लैक एरोप्लेन को फॉलो करता है। तो थर्ड क्वेश्चन का जो हमारा आंसर है वो डी है। अब इसमें फोर्थ क्वेश्चन जो है, तो फोर्थ क्वेश्चन में देखते हैं which one of the following statement true. तो चार स्टेटमेंट हमारे पास है, इसमें से एक स्टेटमेंट ट्रू है, हमें उसको ही पॉइंट आउट करना है कि कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट है the author had fuel for another hour, तो ऑथर के पास एक घंटे के लिए फ्यूल था। He saw a runway and landed safely at the airport, तो उसने एक रनवे देखा और वहाँ पे वो सेफली लैंड कर जाता है। The two long straight line, तो जो दो लंबी लाइनें देखता है अपने सामने, author was a racing track, तो वो रेसिंग ट्रैक था। The black aeroplane pilot was author friend, तो पहला जो स्टेटमेंट है वो गलत है क्योंकि उसके पास एक घंटे के लिए पेट्रोल नहीं था। दूसरा, वो अपने सामने रनवे देखता है और सेफली लैंड कर जाता है। तो सेकंड ऑप्शन हमारा ठीक है, क्योंकि थर्ड ऑप्शन भी गलत है क्योंकि रेसिंग ट्रैक के बारे में लिखा हुआ है, और फोर्थ में लिखा हुआ है कि वो ब्लैक एरोप्लेन का जो पायलट था वो उसका दोस्त था, तो ये भी गलत है। तो फोर्थ क्वेश्चन में हमारा आंसर जो है वो बी है। अब फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं। तो फिफ्थ क्वेश्चन में where was the black aeroplane when the pilot landed at the airport, तो जब पायलट जो है एयरपोर्ट पे लैंडेड करता है तो ब्लैक एरोप्लेन कहाँ था?
It was in front of him on the runway, तो इन फ्रंट पे था तो ये गलत जवाब है, उसके सामने नहीं था। It was still in the sky, वो आकाश में था तो ये भी ऑप्शन गलत है। He could not see it anywhere, वो उसे कहीं नहीं देख सका, ये ऑप्शन सही है। जब वो लैंड करता है तो दूसरा प्लेन जो ब्लैक है वो उसको कहीं नहीं देख पाता। तो फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर भी सी है। अब सिक्स क्वेश्चन है, तो स्टूडेंट सिक्स क्वेश्चन जो है हमें वो रिटर्न फॉर्म में करना है। तो इसकी जो वर्ड लिमिट है ट्वेंटी टू थर्टी वर्ड्स है। तो हमारा क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन है what would have happened, क्या हुआ होता, if the author had chosen to ignore, यदि ऑथर ये पसंद करता कि ब्लैक एरोप्लेन का पीछा नहीं करना, यानी कि अगर वो ब्लैक एरोप्लेन को इग्नोर करता तो उसके साथ क्या हुआ होता। तो हमने इसका आंसर बनाना है दो से तीन लाइन में। तो चलिए इसका आंसर बनाते हैं। तो स्टूडेंट हमने क्वेश्चन पढ़ लिया, अब इसका आंसर देखते हैं। एक्चुअली जो इस लेसन में जो पायलट है उसकी स्पिरिट के बारे में बताया, वो डिटरमाइंड था, यानी कि विल पावर उसकी मजबूत थी, वो रिस्क जो है स्टॉर्म में भी रिस्क लेना चाहता था। तो उसी के अकॉर्डिंग हम इसका आंसर भी बनाएंगे। तो narrator had taken the risk, narrator ने रिस्क लिया था। He was determined to reach home, तो उसका पक्का इरादा था वो घर पहुंचना चाहता था। When he was caught into the storm, तो जब वो तूफान में फंस जाता है, he kept himself in high spirit, तो तब भी वो अपनी स्पिरिट को हाई रखता है, विल पावर को स्ट्रोंग रखता है। So it is quite possible, तो ये बिल्कुल संभव है, ही लैंड सेफली, कि वो अपने प्लेन को सेफली लैंड कराता, समहाउ, किसी भी तरह से, बिकॉज जैसे कि हम कहते हैं because fortune always favour the brave, जैसे एक कहावत है कि भाग्य भी उनका साथ देता है जो बहादुर होते हैं। तो इसका आंसर जो है हम इस तरह से बना सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट, आज की हमारी जो Worksheet है वो पूरी हमने कंप्लीट की, तो मुझे होप है कि आपको पूरी तरह से सारा क्लियर हो गया होगा। तो चलिए मैं आपको मिलता हूँ अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।